नमस्कार दोस्तों आज यह तपन में आपका स्वागत है सेटरडे और आज हम लोग ऐसे मार्केट बंद है आज थोड़ी बात करेंगे स्टॉक स्पेसिफिक और मार्केट आपने देखा है कि हर रोज अल टाइम हाई टच कर रहा है थोड़ा थोड़ा बल्ड के लेकिन कल एक स्टॉक की और स्टॉक का नाम है अमराजा बैटरी यह स्टॉक बहुत ही लोगों ने पूछा है कि इस बारे में करना क्या है क्या है क्योंकि आपको पता हूं हमने कुछ एक दो महीने पहले मैंने एक्साइट स्टॉक भी कवर किया था और उसका कॉम्पीटिटर अमराजा अमराजा बैटर एक्साइट दो ऐसे पिलर है बैटरी इंडेस्टी में और काफी फेमर्स है क्योंकि एलीक्रिक की एकल आ रहा है और काफी आपने देख सकते हो कि बोथ एक्साइड और अमराजा बैटरी में प्राइस हाइक हुआ है तो चले बात करते डीटिल में लेकिन बात करने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ एक कॉशन देना चाहता हूँ कि गाइस मैं एक सेभी रजिसर रीसर्च एनलिस्ट हूँ और यहां जो भी बात की जाएजी वह एक information के लिए यहां कोई recommendation नहीं है ना में यह stock hold करो हम हमारे काइन को hold कर रहे होंगे तो होंगे लेकिन मैं hold नहीं कर रहा हूँ तो client specific तो मैं बूल नहीं सकता हूँ कि वह hold कर रहे के नहीं लेकिन हाँ यह stock as a information की तरह ही आप लेना यह जो भी suggestion मैं यहां से दूंगा वह चले detail में जाते हैं तो detail में बात करेंगे Amaraja battery के बारे में तो Amaraja battery में presentation share कर लेता हूँ overall अगर आप यह stock देखो न तो बीच में वो कोई actually इतनी चहल पल नहीं थी वो stock के बारे में लेकिन at the end of the day अगर आप मरलोग पिछले November से अगर आप देखो तो काफी एक अच्छा खासा अप्टिक है अगर यहां देखे तो यह stock overall अगर आप देखो तो 2000 basically 15 तक वो 400 था फिल लेकिन 2015 से almost 1000 गया और आप देख सकते हो यहां अगर आप यह देख सकते हो यहां almost okay almost November 2023 तक यह stock ने इतना खास परफॉर्म नहीं किया I know basically एक रेंज में रहा है यह दो पूरा रेंज में था 2015 से 2023 नवेंबर तक 400 से 1000 के रेंज में था लेकिन उसके बाद एक अच्छा खासा अप्टिक आया और आप देखे हो यह stock almost लंबी चलंग मार के almost 1000 को जैसे ब्रेक किया वो almost अभी 1700 के आसपास है और यह reason क्या थे वो हम लोग देख लेते आज लेकिन हाँ यह stocks काफी सारे उसके reasons भी है एक one of the reason जो आपको पता है तैलेंग अना और वो आंदर के वज़े से ना वहाँ एक political party के वज़े से भी थोड़ा problem हो र जीता है नो यह stock में भी एक अच्छी खासी rally आई थी तुस्य सब हम लोग अगर बात करें तो overall अगर यह stock के बारे में बात करें तो detail में अगर आप जाते हैं तो यह lead acid batteries का production करते हैं अगें automotive industry में काफी बड़ा नाम है two wheeler, three wheeler, four wheeler and CVs के लिए अगें largest exporters है four wheeler batteries के लिए अगें इनका basically first agent battery manufacture for two wheelers अगर हम लोग बात करें 67% उनका जो share है market share है वो automotive में है और 29% industrial और 4% others है तो यह एक revenue break up है अगें वो लोग basically उन्होंने प्लांड किया है कि 1.5L MTPA का leading recycling facility वो लोग प्लांड कर रहे है अगें industrial में भी उनका बड़ा नाम है जो almost 29% है टेलीकॉम, railway, power control, solar, UPS वहां एक तड़ा से supply कते हैं और वो market dealer leader है टेलीकॉम सेक्टर में आपको पता है टेलीकॉम सेक्टर suddenly एक अच्छा खासा बढ़ रहा है price high का रही है तो of course वहां से उनको benefit नहीं है अगें बाकी सब तो यह आप देख सकते हो कि काफी साइब batteries यह आपको फोटो में भी आप देख सकते हो कि काफी साइब batteries जो famous है उनकी वहां से ही आती है और एकसाइड और अमर राजा दो ही नाम है battery industry में जो अच्छा perform कर रहे है अगर हम लोग बात करें automotive industry में तो lease sell and pack manufacturing के लिए वो लोग basic supply करते हैं यह देखो यह new energy business भी है at the end of the day no they are expanding again they are focusing on EV charging products energy storage solution again successfully powered an e-bike using in-house NMC based 2170 cylindral cells तो काफी अच्छा innovation भी वो लोग ला रहे slowly and gradually because EV एक ऐसा segment है जहां काफी demand आने वाली है future में तो वहां भी वो लोग जा रहे फिर अगर हम लोग बात करें manufacturing distribution की तो उनकी seven battery manufacturing plants है दो location में और वो दोनों location अंदर प्रदेश में ही है ओके अगर हम लोग automotive के बाद के तो 15 mn annualized capacity है और industries के लिए 2.5 billion EH की capacity है again they are actually also planned plastic division planned of munglems industry यह यह जो है वो April 1 2022 से effective हुआ था यह reason लाने का था कि उनको margin में एक booster चाहे तो और that's why नो यह plan चालू हुआ था again अगरना आप लोग बात करें के automotive में किन को वो supply करें के main clients कौन से तो आप देख सकता है Maruti, Tata, Kia, Ford, Hyundai, Toyota सब बड़े बड़े नाम सभी बड़े नाम है उनके client list में वो passenger वी कर लो commercial वी कर लो या two-wheeler इवन इंडेस्टियल्स में भी Airtail जैसे और इंडेस्टावर दिखो जैसे बुला गया कि telecom industry में इनका अच्छा खासा supply जाता है तो यह दोनों में जाता है again Shandir, BSNL, सब में ATS India, so overall उनका काफी focus रहा है automotive और industrial sector दोनों में, similarly guys वो लोग focus करने जाए new energy business, so basically इसके लिए as the India's electrification demand expect to be 150 GWH by 2030 तो उनके लिए भी वो लोग काफी काम करें इवन mobility telecom data surrenders के लिए भी वो काम कर रहे so that उनको supply कर पाए अपने products, significant market chain gain opportunity तो वहाँ as वो telecom में already leader है, वहाँ उनका एक अच्छा खासा market share बनने की उमीद है, policy push में अगर हम लोग भाए financial subsidies, manufacturing subsidy value, 50,000 कोरो प्लस होने वाली है so overall अगर हम लोग बात करें, electric vehicle का expansion जोड़ना है वहाँ Ambaraja बैटरी एक बड़ा role play कर सकते हैं, initially अगर आप देखो जब वो stocks इतना perform नहीं कर रहा था, तब वो लोग इतना active भी नहीं थे electric vehicle में लेकिन थोड़ी politics change होगा है और काफी साही changes उसके बाद उनका performance काफी बैतर रहा है even a new energy solution में, resell, pack, manufacturing में वो एंटर करें, electric vehicle charging solution की बात हो रही थी again energy storage solution में भी वो लोग एंटर कर रहे है, तो यह था कि वो कहां-कहां एंटर कर रहे है अब जब हम यह company को अगर बात करें तो न्यू energy business में कौनसे plant setup करने जा रहे है तो basically उन्होंने plan किया है कि 9500 crore का उन्होंने capex plan किया है again e positive energy labs वो लोग फॉर्म कर रहे है, again land allotment भी काफी हो चुका है 262 acres telangana में और यह आप देख सकते हो कि giga cell plant और pack factory का वो लोग basically आगे जाके plant कर रहे है और यह जो giga cell plant है वो उनका एक कहते है ना कि one of a very very important factory setup वो लोग plant कर रहे है क्योंकि वहां से काफी साही चीज़े आने वाली, काफी production होगा और it will be a game changer for them उनका collaboration भी हुआ है जो मैं अभी detail में बात करेंगे लेकिन जाने से पहले काम देख लेते के यह company ने परफॉर्म कैसे किया है तो अगर हम लोग बात करें दस साल का sales 13% है तीन साल का 16% है compounded profit growth दस साल का 9% है और तीन साल का 12% थोड़ा बढ़ा है और यहां जो मैं बूलने जारहा हूं वह आपको सिफ आइना दिखा रहा हूं और फ्यूचर प्रॉसरी बात करें आपका decision लेना है नहीं लेना है लेकिन हां हम लोग मैं आपको overall guidance देऊंगा कि यहां से आप क्या कर सकते हो ठीक है तो overall अगर आप देखो तो एक साल में भी stocks ने अच्छा खासा improvement दिख रहे हैं आप जब हम बात करते हैं PS comparison तो PS comparison हमेशा हम लोग Exide industry के साथ वह compare करते हैं अमराजा बैटरीस को अगर आप देख रहे हो तो overall market cap तो 30,000 कोरो है जबके Exide का 48,000 कोरो है P ratio थोड़ा कम है Exide के सामने industry P के almost से भी कम है तो अगर valuation point of view भी अगर देखो तो अमराजा थोड़ा less expensive है ROE उनका अच्छा है compare to Exide even ROC भी अच्छा है even ROA भी अच्छा है तो अगर आप देखो हर matrix में overall अमराजा बैटरीस के काफ़ी better ratios compared to Exide industry जो उनका बड़ा competitor है अगर हम लोग बात करे EV by EBITDA और वो सब पर तो EV by EBITDA में भी अगर आप देखो तो 17.85 जो कम है compare to 25.6 debt to equity तो almost दोनों का नहीं है तो कोई debt to equity में कोई problem नहीं है sales 17% से grow हुआ है profit Exide का 3% से grow हुआ है जबकि यहां अगर आप बात करो तो यहां 16% तो अगर आप profit growth के भी बात करो overall तो अमराजा का better है लेकिन भागा कौन सा stock है भागा Exide है compare to अमराजा तो यह यह चीज आपको ध्यान में रखती है overall अगर आप net profit margin भी देखो तो अमराजा का काफी better almost double है compare to Exide यह क्यों comparison कर रहे हमें क्योंकि at the end of the day आप जब stock में invest करो आपको पता होना जे competitor क्या है और competitor के सामने इस stock कैसे place है तो इस तरह से अगर हम देखे तो हाँ Exide से थोड़ा under value है compare to Exide लेकिन हाँ वही देखना पता है कि future में growth कैसा है तो उसकी अगर हम लोग बात करें तो basically future के लिए उन्होंने announce किया technology type with Leon cell manufacturing जो बहती बड़ी company है चाइना में और वहां से उनको अच्छा खासा कह सकता है कि फाइदा हो सकता है overall basically यह agreement जो enables Amarraja to manufacture world class LFP cells in both cylindrical and prismatic form factors तो यह जो collaboration है वो एक तरह का कह सकते है कि game changer भी हो सकती है Amarraja के लिए इवन हम लोग again उनको help करेगी इवे से गीगा फेक्टरी जो मैंने गीगा फेक्टरी के अलएडी बात की है उसके लिए यह collaboration किया गया है तो वो एक positive point है also sector outlook के हम लोग बात के तो demand of course pick up पूरा है automotive और industry sector में अच्छा कासा demand है और आगे जाके यह बढ़ने वाला है electric vehicles का तो of course demand अच्छा बढ़ेगा और industrial sector में भी क्योंकि at the end of the day इंडियन economy उपर जाती है तो यह दोनों sector में फायदा होगा तो अगर आप देखो 37% जो उनका अमराजा के वो industrial sector में ऐसा नहीं कि only electric vehicle पर dependent है going forward commencement of tubular battery capacity reduction trading value and full benefit of amalgamation of plastic business to support profit तो वो जो amalgamation होने वाला है plastic business के साथ उसके लिए भी beneficial होगा again new energy business Leon battery space will help a lot to amalgराजा batteries तो यह बेजिकली यह जो collaboration है plus जो प्लास्टिक का जो वो factory set के उसमें भी amalgamation होगा again basically हम लोग सब बात करते हैं कि भाई electric vehicle आ रहा है electric vehicle आ रहा है तो यह battery business down होगा लेकिन इनको यह लग रहा है कि management को भी लग रहा है at the end of the day suddenly ऐसा तो नहीं है ना कि सभी vehicles electric vehicles में convert हो जाएंगे ऐसा नहीं होता है रातो रात नहीं होता है तो demand रहेगी again higher visibility of Leon sales business will narrow valuation gap of coming pair with excite तो excite का अभी valuation gap काफी better है compared to that basically amalgराजा का कम है तो आगे जाके नो यह valuation gap कम हो सकते कैसे कम होगा जब amalgराजा battery का price hike होता है लेकिन कुछ key risk आपको द्यार नहीं है कि basically margin पे recovery आनी चाहिए so basically margin business इतना, इनका margin इतना बढ़ नहीं रहा है तो वो एक key risk हो सकता है again delay in capex execution in new energy business जो Leon factory space है वहाँ अगर capex में implementation में delay होता है तो भी इनका financials में हिट होगा और overall forecasting में भी हिट होगा, again basically अगर यह सब सही हुआ तो amalgराजा battery को गीगा factory में वो बनाने में कोई problem नहीं होगी, so overall अगर यह यह चीज थी जो मैं आपको बताना चाहता है future process and all that, अब हम लोग जब बात करते है valuations की और यह सब की तो ऐसा जैसे मैंने बुला, अमरा जब battery compare to अगर हम लोग बात कर एक्साइट थुड़ा इतना महंगा नहीं है, हाँ, आगे जाके performance कैसे रहगा, तो performance वह यह कि 10-12% से अगर revenue ग्रोथ है, 10-12% से अगर profit भी ग्रोथ होता है, ऐसा नहीं है कि यह सब companies ऐसा 25-30% से भागी, यह नहीं, ऐसा नहीं है, इस तरह का order book नहीं है, तो काफी हद तक यह जो price है, उसमें काफी हद तक discount हो चुका है, overall अगर आपको decent return चाहे तो यहां से आप जा सकते हो, लेकिन हाँ, थोड़ा वह है कि CapEx में अगर delay नहीं हो रहा है, तो वो एक beneficial part होगा company के लिए, नहीं तो एक problem हो जाएगी company के लिए भी, क्योंकि at the end of the day, CapEx जो आपने plan किया हूँ, अगर execute नहीं हो, तो आपका working capital बगता है और वहाँ जाके problem होगी, तो gigafactory किस तरह से जल्ली fast आए, प्लस उनको orders कैसे मिले, प्लस जो industrial output में भी उनको फाइदा मिला है, 37% क्या वो बढ़ा सकते हैं, और Leon जो cell manufacturing की जो बात करें, जितना हो जल्ली होता है, उनके लिए better होता है, तो guys, यह सब चीज़े, अगर मैं देखू, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि, आप देख सकते हैं, एक दो quarter क्या result आज है, then you can take a decision, लेकिन decent return चाहे तो आप डाल सकते हो इसमें, क्योंकि आगे जाके कोई other partnership होगी, तो उनके लिए benefit होगा, क्योंकि अगर आप बात करें, एक साथ के भी आपको पता है कि किया और उंड़ाई के साथ agreement हुआ, उसके बाद stock ने suddenly बड़ा जम किया, तो आगे देखना है कि क्या अमर राजा बैटी इस तरह का agreement कोई company के साथ कर पाता है कि नहीं कर पाता है, तो चले ये बात थी, अमर राजा के लिए मैंने अपना उपिन बोला है, लेकिन as I told you, आप खूद अपना research करके आप invest किजिए, जस मेरे बोलने पर ना आ जाए, ये disclaimer देना पता है क्योंकि नहीं तो सेभी वाले हमें बोलेंगे आप recommendation दे जाए, तो ये चीज धानर के जब ये related question, related to stock, कोई stock review करवाना चाहते हो, या anything else, please put it in the chat box, I'll take it. चले तो कुछ questions ले लेते हैं, एक दो questions लेते हैं, जो हमें मिले थे last session में, so एक question है कि सर क्या लग रहा है कि what will happen to the renewable companies, अशोगदास का question है, अशोगदास, renewables में देखो एक ही problem आ रही है, जो अभी कि उनके valuation काफी high चले गए, और on the thinking that ओके आगे जाके ये सब company अच्छी perform कर तो इनका P ratio already काफी हद तक बढ़ चुका है, तो कोई भी renewable companies में, अभी आपको पता है कि वो 12-13% up चला जा था, तो at the end of the day, ये सब companies में invest करने से पहले नो, आप देख लो valuation क्या है, और उनके पास projects कैसे, और projects जो भी है, क्या वो deliver कर पाएंगे के ने, क्योंकि क्या होता है, projects order book तो बढ़ी होती है, लेकिन order book कभी भी चली जा सकती है, correct, तो ये चीज़ ध्यान रखके ही आपको renewables में करने, लेकिन theme बढ़िया है, theme चलेगे, green energy की demand है, solar या wind और ये सब सेक्टर में काफी फाइदा हो सकता है, लेकिन वह ये valuation metrics आपको देखते रहना है, sir what do you think, Rajesh Mashawan बोले कि what do you think when the market will fall, market देखो अभी ऐसा कोई trigger नहीं आया है, लेकिन अगर आप बात करो market अभी nifty की बात को या BSE की बात को ये already काफी over value trajectory में है, तो आगे जाके हाँ, अगर proper running season नहींगी ये जुलाई की, और monsoon अच्छा नहीं रहा तो एक problem आ सकती है, या तो फिर बात होई कि यूएस में कभी interest cut नहीं होगा, तो भी market गिल्स है, क्योंकि ये already बहुत ही long है, 84% long position है, और इस position में वही होता है, हमेशा डर रहते हैं क्या market गिल्स आए का बहुत बूरी तरह से, तो थोड़ा cautious होके आपको जाना है, जीतेंद्र बाबु बुले, इस आस है आपको, overall, IT stock में, of course, recovery आए, पिछले एक देर महीने से बात करें, तो IT stocks ने ज्यादा अच्छा perform किया, infosys में भी बहुत अच्छी recovery आई है, लेकिन वही है क्या infosys उस तरह का deliver का double digit में margin ले जाएगा, क्या, और वो सब चीज़ आपको देखनी है, और guidance कैसे आता है, और और अगर आप बात हो, infosys ने पहली बार ऐसा हो है कि result आने से पहले 15-20% बढ़ चुका है, तो ऐसा नहीं है कि next 2-3 quarters can be a tough one for IT industry also, लेकिन आपको अगर bottom fishing करने तो आप कर सकते हो IT industry में, तो लेकिन recovery कैसे होगी, वह हमें एक दो मेने के बाद ही पता चलिया, ठीक है, चले तो अगर यहां तक रखते हैं, आपके कोई question है, comment box में जरूर डालेगा, मैं next time लूँगा, तो hope you like the video और अगर आपको समझना है कि इस तरह से stock selection भी कैसे और कैसे research करते हैं, मैं link दूँगा हमारे master workshop का और वहां आप attend कर सकते हो, ठीक है, चले, thank you very much guys, see you then, bye bye, next video